दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप अपने व्हाट्सएप पर किसी के साथ भी चैटिंग करते हैं या आप किसी को भी मैसेज सेंड करते हैं और आपको यहां पर ब्लू टिक देखने को नहीं मिल रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं, अगर आपको यहां पर ब्लू टिक देखने को नहीं मिलता है तो आपको ब्लू टिक कैसे देखने को मिलेगा। आपको नहीं पता चलता है कि आखिरकार आपके फ्रेंड ने आपके मैसेज को देखा है या नहीं, आपको नहीं पता चलता है कि आपका फ्रेंड इस मैसेज को देख चुका है या नहीं, तो आपको कैसे देखने को मिलेगा डबल टिक के बाद ब्लू टिक, वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, मैं इसे यहां पर मैसेज सेंड करता हूं और ये हमारा जो नंबर दूसरा वाला है, तो हम यहां से इस मैसेज को यहां पर सेंड करेंगे। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, मैं इसे इस टाइप से सेंड करता हूं। सेंड करने के बाद अब हम यहाँ पर अपना सेकेंड व्हाट्सएप को ओपन करेंगे और उसमें हम मैसेज को देख भी लेंगे और फिर भी हमें यहाँ पर ब्लू टिक देखने को नहीं मिलेगा। तो हमारा जो सेकेंड व्हाट्सएप है ये है, आप देख सकते हैं इसके अंदर नोटिफिकेशन आ चुका है। हम इस पर क्लिक करेंगे, अपना लॉक डालेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मैसेज को मैंने यहाँ पर देख भी लिया है। देख सकते हैं मैंने इस मैसेज को यहाँ पर देख लिया है। देखने के बाद अब हम अपने फिर से व्हाट्सएप पर जाएंगे, यानी कि जिसे मैंने सेंड किया था। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बार बैक आएंगे और फिर से इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें ब्लू टिक देखने को नहीं मिल रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आपको कैसे देखने को मिलेगा, ये एक सेटिंग होता है जिसके माध्यम से आप ब्लू टिक को हाइड कर सकते हैं, किसी को भी नहीं देखने को मिलेगा। अगर आपको इसे इनेबल करना है तो आप अपने व्हाट्सएप के थ्री डॉट पर यहां पर क्लिक कर देंगे। बैक आने के बाद सेटिंग पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस सेटिंग पर क्लिक करेंगे मिल जाएगा चैट, आप इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा कीप चैट्स आर्काइव सेटिंग, और इस सेटिंग को आपको इनेबल कर देना है। और आपके फ्रेंड अगर इस सेटिंग को इनेबल कर देगा तो आपको ब्लू टिक देखने को मिल जाएगा। अगर आपका फ्रेंड ये सेटिंग इनेबल नहीं करता है तो अब यहां पर आपको करना क्या है, अपने फ्रेंड का अकाउंट ओपन करना है और यहां पर आपको एक ऑडियो मैसेज सेंड करना है। आपको यहां पर मिल जाएगा माइक बटन, आप इस पर कुछ देर दबा के रखेंगे और जो आप सेंड करना चाहते हैं वो आप, और बस इतना करने के बाद हम यहां से इसे सेंड कर देंगे। सेंड करने के बाद हम अपने सेकेंड व्हाट्सएप पर जाएंगे जिस पर मैंने सेंड किया हुआ है, तो हम इस पर आएंगे। आने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें एक ऑडियो मैसेज यहाँ पर रिसीव हुआ है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद अब हमने इस मैसेज को यहाँ पर देख लिया है और इसे हम एक प्ले भी कर लेते हैं।
सेंड करेंगे।
जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इस व्हाट्सएप के अंदर वो सेटिंग भी इनेबल अभी तक नहीं किया है।
इसे मैंने यहाँ पर दबा के रखा है।
हम अपने यहाँ पर फर्स्ट व्हाट्सएप पर जाएंगे। फर्स्ट व्हाट्सएप पर जाने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें ब्लू टिक देखने को मिल चुका है। तो ऐसे आप पता कर सकते हैं कि आपका फ्रेंड आपका मैसेज देखता है या नहीं। तो आप देख सकते हैं इसमें ब्लू टिक हमें शो हो रहा है। अगर हम मैसेज को सेंड करेंगे इसी प्रकार यहाँ से हम कुछ मैसेज सेंड करते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कुछ मैसेज सेंड किया है और फिर से हम इन मैसेज को यहाँ पर देख लेते हैं अपने सेकेंड व्हाट्सएप के अंदर। मैंने अपना लॉक डाला और हम इन्हें यहाँ पर एक बार देख लेते हैं। देख सकते हैं मैंने इन्हें एक बार देख लिया है।
उसके बाद फिर से हम अपने व्हाट्सएप पर आएंगे। व्हाट्सएप पर आने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनके अंदर हमारा ब्लू टिक देखने को नहीं मिल रहा है। तो ऐसे आप बड़ी आसानी से अपने फ्रेंड को भेजे गए मैसेज को पता कर सकते हैं कि आपका फ्रेंड देखा है या नहीं। अगर आपको ब्लू टिक से नहीं हो रहा है तो आप इस तरह से एक ऑडियो मैसेज सेंड करेंगे और आपको पता चल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।